खबर हम आपको बता रहे हैं, Bangladesh की प्रधानमंत्री Sheikh Hasina ने इस्तीफा दे दिया है। ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, पड़ोसी देश Bangladesh में हालात बिगड़ गए हैं। ये बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है। Bangladesh की प्रधानमंत्री Sheikh Hasina ने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। हिंसा के बीच प्रधानमंत्री Sheikh Hasina ने इस्तीफा दे दिया है। ये बेहद अहम खबर हम आप तक साझा कर रहे हैं। प्रधानमंत्री Sheikh Hasina ने ढाका को छोड़ दिया है। बताया जा रहा है कि वो पश्चिम बंगाल के लिए रवाना हो गई हैं। उनका हेलीकॉप्टर जो है बंगाल के लिए रवाना हो गया है। पीएम आवास में प्रदर्शनकारी घुस गए हैं। ये बड़ी जानकारी हम आप तक साझा कर रहे हैं। ये Sheikh Hasina का हेलीकॉप्टर बताया जा रहा है, जिसमें Sheikh Hasina जो है जिन्होंने ढाका को छोड़ दिया है और वह रवाना हो गई हैं ढाका से। ये बेहद अहम जानकारी हम आप तक साझा कर रहे हैं। Sheikh Hasina ने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। Bangladesh में हालात बिगड़ गए। हालात किस तरीके से आप पड़ोसी देश Bangladesh में बिगड़े हैं, इसको आप तस्वीरें देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि प्रधानमंत्री Sheikh Hasina ने पीएम पद से इस्तीफा दे दिया। ये बड़ी जानकारी हम आप तक साझा कर रहे हैं। पड़ोसी मुल्क Bangladesh लगातार हिंसा की आग में जलता जा रहा है। अब बीते एक महीने से दो महीने से लगातार वहां पर आरक्षण की मांग को लेकर आंदोलन हो रहा है और इस आंदोलन के बाद अब Bangladesh बॉर्डर पर चौकसी बढ़ा दी गई है। इंडिया Bangladesh बॉर्डर को पूरी तरीके से सील कर दिया गया। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं। ये Sheikh Hasina का हेलीकॉप्टर बताया जा रहा है, चौपर बताया जा रहा है, जिसमें जो Sheikh Hasina है Bangladesh की प्रधानमंत्री, उन्होंने पद से इस्तीफा दे दिया है और वो बंगाल की तरफ रवाना हुई हैं, ये बताया जा रहा है। यानी बंगाल की तरफ रवाना होने का मतलब है वो हिंदुस्तान आ रही हैं। हिंसा के बीच ये बड़ी खबर, बड़ा उलटफेर पड़ोसी मुल्क Bangladesh में, जहां पर Bangladesh के प्रधानमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। सड़कों पर इस वक्त हजारों की तादाद में प्रदर्शनकारी हैं। प्रधानमंत्री आवास में प्रदर्शनकारी घुस गए हैं। तस्वीरें आप देखिए और अंदाजा लगाइए किस तरीके से Bangladesh में उलटफेर हो गया है। तख्ता पलट की तैयारी हो गई है, क्योंकि प्रधानमंत्री Bangladesh की जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। सूत्रों के हवाले से ये बड़ी जानकारी हम आप तक साझा कर रहे हैं और एक अपडेट आ रहा है, पूरे Bangladesh बॉर्डर पर 24 घंटे के लिए अलर्ट बढ़ा दिया गया है। 24 घंटे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स निगरानी रखेगी। फिलहाल तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं। हालात बिगड़ते जा रहे हैं Bangladesh में। सड़कों पर हजारों की संख्या में जो है इस वक्त प्रदर्शनकारी दिखाई दे रहे हैं और Bangladesh की प्रधानमंत्री अपनी बहन के साथ Bangladesh से रवाना हो गई हैं। उनका हेलीकॉप्टर उड़ गया है। तस्वीरें आ गई हैं प्रधानमंत्री आवास की। हम आपको दिखाएंगे किस तरीके से प्रदर्शनकारियों ने पीएम आवास में जमकर तोड़फोड़ की है। प्रधानमंत्री आवास में घुस गए हैं प्रदर्शनकारी। फिलहाल जो हेलीकॉप्टर हम आपको दिखा रहे हैं ये Sheikh Hasina का हेलीकॉप्टर बताया जा रहा है, जो पश्चिम बंगाल के रास्ते बताया जा रहा है वो इंडिया आ रही है। यानी उन्होंने Bangladesh छोड़ दिया है।
ढाका में ढाका पैलेस जहां पर प्रधानमंत्री का आवास होता है, सरकारी आवास, उसको छोड़ दिया है। तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे किस तरीके से प्रदर्शनकारी जो है प्रधानमंत्री आवास में घुस गए और वहां पर पूरे देश में सेना को तैनात कर दिया गया है, पुलिस को हटा लिया गया है क्योंकि अब तक 19 पुलिसकर्मियों की मौत हो गई है। अब वहां पर पूरे देश में, पूरे मुल्क में जो है सेना को तैनात कर दिया गया है, पुलिस को पीछे हटा लिया गया है। तस्वीरें बहुत कह सकते हैं भयावह हैं Bangladesh की, जहां पर जो है प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया। और ये तस्वीरें देखिए, ये देखिए किस तरीके से जो है पीएम आवास में घुस गए हैं, हजारों की तादाद में प्रदर्शनकारी प्रधानमंत्री आवास में घुस गए। तस्वीरें आप देखिए किस तरीके से वहां पर भगदड़ मची हुई है। ऐसी स्थिति श्रीलंका में भी देखने को मिली थी, लेकिन ये तस्वीरें आप देखिए पूरे Bangladesh में सेना की तैनाती है। पीएम आवास पर हजारों की तादाद में प्रदर्शन प्रदर्शनकारी इस वक्त घुसे हुए हैं और देखिए किस तरीके से यहाँ पर जबरदस्त तरीके से हंगामा होता हुआ दिखाई दे रहा है। सड़कों पर आगजनी की जा रही है, पूरा Bangladesh हिंसा की आग में जल रहा है और कह सकते हैं कि Bangladesh में तख्ता पलट हो गया है। सूत्रों के हवाले से जानकारी आ रही है Sheikh Hasina ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। यह बेहद अहम जानकारी हम आपको बता रहे हैं। Bangladesh के जो सेना अध्यक्ष हैं उनकी तरफ से एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जा रही है, लेकिन फिलहाल ये बड़ी जानकारी हम आप तक साझा कर रहे हैं। प्रधानमंत्री Sheikh Hasina ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। Bangladesh में हालात बिगड़ गए हैं। बीएसएफ ने Bangladesh बॉर्डर पर अलर्ट कर दिया है। Bangladesh की PM Sheikh Hasina ने देश छोड़ दिया है, ये कंफर्म हो गया है। बड़ी जानकारी हम आप तक बता रहे हैं। ढाका पैलेस में सैकड़ों की संख्या में प्रदर्शनकारी घुस गए हैं। ये वही चौपर है जिसमें Sheikh Hasina अपनी बहन के साथ बताया जा रहा है कि वो बंगाल के लिए रवाना हुई हैं, यानी हिंदुस्तान आ रही हैं, लेकिन अभी पुष्टि नहीं है कि वो हिंदुस्तान आ रही हैं या फिर लंदन जा रही हैं। फिलहाल Bangladesh की स्थिति काफ़ी तनावपूर्ण हो गई और किस तरीके से यहाँ पर हालात जो हैं बिगड़ते जा रहे हैं, तस्वीरें देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। और किस तरीके से हजारों की तादाद में जो है प्रदर्शनकारी घुस गए हैं पीएम आवास पर ढाका पैलेस में, जहां पर इस वक्त कह सकते हैं स्थिति और चुनौती काफ़ी तनावपूर्ण बनी हुई है। फिलहाल तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से जो है Bangladesh में स्थितियां चुनौतीपूर्ण बनती जा रही हैं और उन सबके पीछे जो है एक ही वजह मानी जा रही है और वो वजह है आरक्षण की मांग। सेना का बयान आ गया, शांति के लिए सहयोग चाहिए और सेना की तरफ से अंतरिम सरकार का गठन करेंगे, इस्तीफा दे दिया है प्रधानमंत्री ने, ये कंफर्म हो गया है। Bangladesh सेना अध्यक्ष की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है और किस तरीके से जो है यहाँ पर जबरदस्त तरीके से जो है आज कह सकते हैं गोलीबारी भी की जा रही है प्रदर्शनकारियों की तरफ से। फिलहाल तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं। Bangladesh के प्रधानमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और सेना की तरफ से वहां एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है और सेना की तरफ से जानकारी आ रही है, वो ये कहा कि Bangladesh के सेना अध्यक्ष का ऐलान, ये बड़ी जानकारी हम आप तक साझा कर रहे हैं। सेना अध्यक्ष का ऐलान हो गया है कि अंतरिम सरकार का गठन करेंगे, शांति व्यवस्था बहाल करेंगे। प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।